siwan में दिन प्रतिदिन अपराधियों का मनोबल बढ़ता जा रहा है। आज दिन अपराधियों द्वारा हमेशा जिले के विभिन्न जगहों पर किसी न किसी प्रकार की घटना को अंजाम दे दिया जा रहा है। इसी दौरान अपराधियों द्वारा siwan जिले के नौतन प्रखंड के प्रमुख पति राजेश पांडे को अपराधियों ने उनके घर पर गोली मारकर घायल कर दिया, जिसके बाद उनको घायल अवस्था में इलाज के लिए परिजन और स्थानीय लोगों के द्वारा नौतन के सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिसके बाद वहां अस्पताल में मौजूद चिकित्सकों ने गंभीर स्थिति को देखते हुए siwan के सदर अस्पताल रेफर कर दिया। हालांकि siwan सदर अस्पताल में प्रथम उपचार के बाद वहां भी मौजूद चिकित्सकों ने स्थिति को गंभीर देखते हुए बेहतर इलाज के लिए पटना रेफर कर दिया। मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि नौतन प्रखंड के प्रमुख पति राजेश पांडे वह अपने दरवाजे पर कुछ कार्य कर रहे थे और क्षेत्र के कई लोग उनसे आकर मिलते थे और चले जाते थे। उसी अंतराल होंडा शाइन ब्लैक कलर की गाड़ी पर तीन लोग सवार होकर आए हुए थे और लगभग एक से डेढ़ घंटा बैठकर आपस में बातचीत किए। एक से डेढ़ घंटे के अंतराल में उन तीन लोगों ने तीन बार चाय पिया। उसी दौरान उन तीन लोगों ने मौके का फायदा उठाते हुए उनके सीने में दनादन गोलियां दागते गए और वहां से आसानी से फरार हो गए। इस घटना की जानकारी जैसे ही क्षेत्र में फैली, उनके घर दरवाजे पर काफी संख्या में लोग इकट्ठा हो गए और तरह तरह की चर्चाएं होने लगी। जैसे ही इस घटना की जानकारी प्रशासन को मिली, नौतन थाना प्रभारी के साथ कई थाने की पुलिस मौजूद हो गई। यहां तक कि डीएसपी के द्वारा क्षेत्र के कई जगहों पर छापेमारी की गई, लेकिन अपराधी नहीं मिल सके। जिसके बाद डीएसपी ने बताया कि अपराधी की गिरफ्तारी बहुत जल्द कर ली जाएगी। घटनास्थल के बाद क्षेत्र के लगभग तीन से चार जगहों पर छापेमारी की जा चुकी है। वहीं इस घटना के संबंध में एसपी शैलेश कुमार सिन्हा ने कड़े तेवर में अपना रंग दिखाते हुए नौतन प्रखंड प्रमुख पति राजेश पांडे को गोली मारने वाले शातिर बदमाशों की पहचान टीम में शामिल पुलिस पदाधिकारियों ने कर ली है। एसपी श्री शैलेश कुमार सिन्हा ने आम जनमानस से अपील करते हुए कहा कि siwan जिले में किसी भी घटना को कारित करने वाले अपराधकर्मी बख्शे नहीं जाएंगे। उन्होंने आम जनमानस से संयम बरतने की अपील की है। यहाँ बताते चले कि जीरादेई थाना क्षेत्र के पथारदई में बीती रात एक बुजुर्ग को गोली मारने वाले कुख्यात अपराधी को भी पुलिस ने एक घंटे के अंदर गिरफ्तार कर लिया था।